हेलो प्यारे दोस्तों, आज हम लोग maths के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की चर्चा करेंगे। हम लोग डेली सेशंस करते हैं जिसमें टॉप टेन क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं और जिनके आने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, उनको हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सॉल्व करिए इसको। अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन में दो चीजें दी हुई हैं, a plus B plus C is equal to six, A square plus B square plus C square is equal to fourteen. A minus B plus B minus C के होल स्क्वायर और सी माइनस ए के होल स्क्वायर की वैल्यू बतानी है, का मान बताना है। तो हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वैल्यू पुटिंग मेथड का यूज करेंगे। ए के स्थान पे हम लोग एक रखेंगे, बी के स्थान पे हम लोग दो रखेंगे और सी के स्थान पे हम लोग थ्री रखेंगे। क्यों रखेंगे कि ये value a plus B plus C is equal to six में रखने पे सेटिस्फाइड हो रही है। देख सकते हैं ए के स्थान पे अगर वन रखें, बी के स्थान पे दो रखें और सी के स्थान पे थ्री रखें तो यहाँ पे सिक्स आ रहा है और सिक्स इज इक्वल टू सिक्स, इसलिए ए के लिए वन, बी के लिए टू और सी के लिए हम लोगों ने तीन वैल्यू पुट की है, एक, दो और तीन। ठीक है, अब हम लोग वैल्यू निकाल सकते हैं a माइनस बी का whole square plus B minus C का होल स्क्वायर और सी माइनस ए का whole square. A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A के होल स्क्वायर की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। इसमें रखिए वन माइनस टू का whole square, two minus three का whole square plus three minus one का होल स्क्वायर। यहाँ पे करेंगे माइनस तो माइनस का वन का होल स्क्वायर, यहाँ पे माइनस वन का होल स्क्वायर, यहाँ पे करेंगे तो थ्री, तीन में एक जाएगा तो दो का होल स्क्वायर। ठीक है, वन का माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन निकल के आएगा, माइनस वन का होल स्क्वायर करेंगे तो वन निकल के आएगा और टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर निकल के आएगा। ओवरऑल सम करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। इस क्वेश्चन का solution है, आंसर है सिक्स। देखिए हमने कितनी आसानी से वैल्यू पुटिंग मेथड का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है ना। आप लोग भी इस टाइप के अगर क्वेश्चन मिलते हैं तो आप लोग पहले वैल्यू पुट कर लीजिएगा और सेटिस्फाइड कर लीजिएगा कि ए के लिए कौन सी वैल्यू, बी के लिए कौन सी वैल्यू और सी के लिए कौन सी वैल्यू सेटिस्फाइड करती है। फिर जिसका मान पूछे उसमें रख देंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। अगले क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं।
अब देखिए इस सवाल को कैसे करेंगे। सवाल क्या बोला है कि साधारण ब्याज पर एक मूलधन आठ वर्ष में दुगुना हो जाता है, तो समान ब्याज दर पर कितने वर्ष में पच्चीस हजार रुपए एक लाख रुपए हो जाएगा। देखिए क्या बोला है, एक धनराशि है, मान लीजिए एक कोई राशि है, धनराशि है, ठीक है, वो दुगुना हो जाता है, ठीक है, कितने वर्ष में हो जाता है, आठ वर्ष में हो जाता है, आठ ईयर में हो जाता है। एक कोई राशि है ये दुगुना हो जाता है, कितने वर्ष में, आठ वर्ष में हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे ब्याज कितना निकल के आया, एक निकल के आया, एक ब्याज निकल के आया, ठीक है। तो हम लोग निकाल सकते हैं रेट। रेट कैसे निकालेंगे, rate is equal to simple interest जो होता है या जो इंटरेस्ट होता है वो एक, एक इंटरेस्ट निकल के आया इंटू हंड्रेड बटे जो आपका मूलधन होता है, मूलधन क्या है, एक ही है, इंटू टाइमिंग क्या है, आठ ईयर, ठीक है। तो बचा क्या, हंड्रेड बटे एट। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या निकल के आएगा, बारह दशमलव पांच परसेंट, ठीक है, बारह दशमलव पांच परसेंट हमारा रेट निकल के आया। और समान ब्याज दर की बात कर रहा है, ब्याज दर वही है, और पूछ रहा है कि कितने वर्ष में पच्चीस हजार रुपए एक लाख रुपए हो जाएगा। मतलब पच्चीस हजार रुपए कोई चीज है और रेट बारह दशमलव पांच है, तो एक लाख रुपए, एक लाख रुपए कितने वर्ष में हो जाएगा। तो इंटरेस्ट कितने का निकल के आ रहा है, इंटरेस्ट निकल के आ रहा है पचहत्तर हजार रुपए का, ठीक है, पचहत्तर हजार रुपए का निकल के आ रहा है। टाइमिंग के बारे में मालूम नहीं कितने वर्ष में ये काम हो रहा है, तो टाइमिंग आप लोग निकाल सकते हैं, टी करके यहाँ पे लिखेंगे टी टाइमिंग, और पचहत्तर हजार रुपए हमारा क्या है, ये इंटरेस्ट है, इंटू हंड्रेड बटे पच्चीस हजार रुपए ये हमारा प्रिंसिपल है, और रेट के बारे में बात करें तो बारह दशमलव पाँच, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पच्चीस तेईस पचहत्तर होता है, है ना, और ये, ये जीरो से ये जीरो है ना, ये जीरो ऊपर जाएगा तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ऐसे होगा, तीन गुणे सौ नहीं एक जीरो और बढ़ा दीजिए और बटे एक सौ पच्चीस।
पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, पाँच अठे चालीस, तो आठ त्रिक चौबीस वर्ष में ये एक लाख रुपए हो जाएगा। कुछ समझ में आया? देखिए क्वेश्चन क्या बोला है कि कोई राशि, कोई, कोई मूलधन आठ वर्ष में दो, आठ वर्ष में दुगुना हो जाता है, तो यहाँ पे इंटरेस्ट क्या निकल के आया, एक निकल के आया। हमने रेट निकाला बारह दशमलव पांच निकल के आया। अब इसी क्वेश्चन में बोला है कि समान रेट से, समान दर से पच्चीस हजार रुपए एक लाख रुपए हो जाता है, तो इंटरेस्ट क्या निकल के आया, पचहत्तर हजार रुपए। टाइमिंग नहीं मालूम है तो हमने टाइमिंग निकाली। टाइमिंग निकालने का फार्मूला आप सभी को पता है, S I into hundred upon जो ये मूलधन होता है और जो रेट होता है। हमने कट किया तो टाइमिंग निकल के आई चौबीस वर्ष। ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं हम लोग। अब देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। क्वेश्चन क्या बोला है, ए और बी एक व्यवसाय में सात अनुपाते पांच के अनुपात में धन को निवेश किया, यदि कुल लाभ का पंद्रह परसेंट दान के लिए जाता है और लाभ में ए का हिस्सा उनसठ सौ पचास रुपए है, तो कुल लाभ कितना है हमको ये बताना। सात अनुपाते पांच के अनुपात में निवेश कर रहे हैं, देखिए सात अनुपाते पांच के अनुपात में निवेश कर रहे हैं और यहाँ पे ए का जो हिस्सा है, लाभ का जो हिस्सा है उनसठ सौ पचास रुपए है, मतलब सात की जो वैल्यू है उनसठ सौ पचास रुपए है। ठीक है, उनसठ सौ पचास रुपए है। और टोटल, टोटल कितना है, सात और पांच बारह, टोटल लाभ कितना है बारह, टोटल निवेश कितना किए हैं ये लोग, सात और पांच दोनों अनुपात प्लस करेंगे बारह ये लोग निवेश किए हैं। तो अगर हम काट कट कर देते हैं तो आपका निकल के आता है सात अठे छप्पन, सात पन्ना पैंतीस, आठ सौ पचास निकल के आया, आ रहा है। एक की वैल्यू आठ सौ पचास, तो टोटल लाभ होगा जितना ये लोग निवेश करेंगे उतना ही लाभ होगा। तो इंटू कर देंगे, बारह की वैल्यू क्या निकल के आएगी, आठ सौ पचास गुणे बारह करना पड़ेगा ये। अब इंटू करेंगे, बारह पंचे साठ और एक सौ दो, दस हजार दो सौ ये निकल के आया। मतलब टोटल का जो प्रॉफिट है दस हजार दो सौ है, लेकिन ये लोग पंद्रह परसेंट दान दे देते हैं। पंद्रह परसेंट क्या करते हैं, दान दे देते हैं। मतलब पचासी की वैल्यू है ये, पचासी परसेंट की ये वैल्यू है दस हजार दो सौ, एट्टी फाइव परसेंट की वैल्यू है। तो अब हम लोग निकाल सकते हैं एक परसेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी, एट्टी फाइव, ये दस हजार दो सौ बटे पचासी गुणे, अब परसेंटेज हटेगा, परसेंटेज हटाते नहीं है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल देते हैं तो डायरेक्ट इंटू हो जाएगा हंड्रेड का, ठीक है, हंड्रेड परसेंट वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो ये पाँच एक कम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, और ये हमारा हो गया पाँच दूनी दस, सत्रह छांग एक सौ दो, ये छह सौ गुणे बीस, बारह सौ, मतलब बारह हजार, सॉरी एक जीरो बढ़ जाएगा, बारह हजार। तो यही हमारा क्या निकल के आया, दान के बाद जितना भी प्रॉफिट हुआ ये बारह हजार हमारा वही आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। कितनी आसानी से हम लोगों ने निकाला, देखिए हम क्या किए इसमें, सात अनुपात पांच के अनुपात में इन्होंने निवेश किया था और ए का जो हिस्सा था लाभ का उनसठ सौ पचास रुपए था, मतलब सात की वैल्यू उनसठ सौ पचास, तो एक की वैल्यू हमने निकाली। डायरेक्ट आप लोग बारह की वैल्यू निकाल सकते हैं, यहीं पे अगर पुट करेंगे तो बारह की वैल्यू निकल के आएगी दस हजार दो सौ। ये तो मैंने समझाने के लिए लिखा है। अब, अब देखिए पंद्रह परसेंट ये लोग दान के रूप में दे देते हैं, पंद्रह परसेंट ये क्या करते हैं, दान के रूप में देते थे, दे देते हैं। तो ये जो दस हजार दो सौ है एट्टी फाइव परसेंट है, दस हजार दो सौ है एट्टी फाइव परसेंट है, तो हम लोग यहाँ पे सौ परसेंट की वैल्यू निकाल कर, निकाल देंगे तो हमारा बारह हजार निकल के आएगा। यही हमारा टोटल लाभ हुआ, दान ओन देने के बाद टोटल लाभ यही हुआ। अगले सवाल की ओर चलते हैं हम लोग। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की वैल्यू रखनी है। देखिए दिया है चार बटे तीन, tan square forty five, tan square forty five क्या होता है, वन होता है, वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा, प्लस अब three cos square thirty, three cos thirty की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री अपान टू होती है, तो रूट थ्री अपान टू का स्क्वायर मतलब थ्री अपान फोर हो जाएगा। स्क्वायर डायरेक्ट कर रहे हैं, नहीं करेंगे आप नहीं समझेंगे, नहीं करें तो यहाँ पे स्क्वायर ऐसे कर देते हैं, root three upon two square कर देते हैं, माइनस अब यहाँ पे two sec thirty, sec thirty की value two upon root three, two upon root three minus, अब देखिए यहां पे क्या दिया हुआ है, तीन बटे चार कॉट सिक्सटी, कॉट सिक्सटी का स्क्वायर क्या होगा, कॉट सिक्सटी का square one upon root three और स्क्वायर में, ठीक है, वन के स्क्वायर वन ही रहेगा तो चार बटे तीन डायरेक्टली यहाँ पे हम लोग लिख देंगे। यहाँ पे देखिए तीन है ना, ये तीन रूट तीन है और ये तीन है, तो थ्री थ्री जा nine upon four minus two two जा फोर टू जा एट और रूट थ्री में स्क्वायर करेंगे तो थ्री आ जाएगा माइनस, अब यहाँ पे वन अपॉन रूट थ्री दिया हुआ है तो डायरेक्टली करेंगे तो यहाँ पे, अ, स्क्वायर करेंगे तो ये थ्री निकल के आ जाएगा बाहर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, डायरेक्टली थ्री थ्री काट सकते हैं तो वन अपॉन फोर डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है। अब जिसका डिनोमिनेटर सेम है तो उसको सॉल्व कर देंगे, एकदम नंबर जैसे सॉल्व कर देंगे, इसमें एलसीएम लेने वाली कोई बात ही नहीं है, एलसीएम लेके भी कर सकते हैं। देखिए बिना एलसीएम लिए कैसे कर सकते हैं, देखिए थ्री और थ्री डिनोमिनेटर सेम है तो सेम सेम वाला हमने माइनस कर दिया, तो आठ में चार जाएंगे तो क्या निकल के आएगा, चार निकल के आएगा, बट माइनस का चार निकल के आएगा, बड़ी संख्या में माइनस दिए तो चार बटे तीन ये हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये और ये सेम सेम है तो नाइन और माइनस वन तो क्या निकल के आएगा, एट हो जाएगा। नौ में एक जाएंगे तो क्या आठ, तो प्लस का आठ, ध्यान दीजिएगा प्लस का आठ बटे क्या चार, तो चार दूनी आठ ये हो जाएगा। डायरेक्टली कर सकते हैं, थ्री टू जा सिक्स यहाँ पे होगा, सिक्स माइनस फोर क्या हो जाएगा, six minus four two upon three, तो यही आपका आंसर निकल के आया two upon three. Simplest way में हमने किया और इससे छोटा नहीं हो सकता, ये इससे छोटा नहीं हो सकता, आपको करना है ऐसे ही करना है और थोड़ा सा सिंपलेस्ट वे में कर सकते हैं, जहां पे स्क्वायर है उसको आप स्किप कर सकते हैं और, और छोटा इसको बना सकते हैं, है ना, तो टाइम की ज़्यादा बचत होगी, आप टाइम पे इसको कर पाएंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या बोला है कि मीनू की आयु अड़तीस वर्ष है और उसकी पुत्री की आयु आठ वर्ष है, तो कितने वर्ष के बाद मीनू की आयु उसकी पुत्री की आयु की दुगुनी हो जाएगी।
ठीक है, बहुत सिंपल है, कर सकते हैं। यहाँ पे मीनू दिया है, मीनू 38 वर्ष की है और उसकी डॉटर है 8 वर्ष की। मान लेते हैं एक्स वर्ष के बाद, एक्स वर्ष के बाद मीनू अपनी पुत्री की दुगनी हो जाएगी, तो एक्स वर्ष के बाद मान लेते हैं तो 38 प्लस एक्स, एक्स वर्ष के बाद दुगनी हो जाएगी किसकी, 8 प्लस एक्स के। मतलब मीनू की जो, अ, पुत्री की आयु है वो और जो टाइमिंग है वो 38 प्लस एक्स, एट टू जा सिक्सटीन प्लस टू एक्स। ठीक है, ये इधर आएगा तो माइनस का एक्स हो जाएगा और 38 इधर जाएगा और माइनस कर देंगे तो माइनस का 22 हो जाएगा। तो x is equal to 22, तो 22 ईयर में, 22 वर्ष में मीनू की आय उसकी पुत्री की आयु की दुगुनी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही साधारण क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन 5 घंटे में 700 किलोमीटर और 11 घंटे में 1012 किलोमीटर की दूरी तय करती है। ट्रेन की औसत गति कितनी है ये बताना है, पर मीटर पर सेकंड में बताना है, ध्यान दीजिएगा। अब इस क्वेश्चन में एवरेज स्पीड पूछ रहा है। एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड क्या होती है? Total distance upon total time. Distance क्या है? 700 प्लस 1012 बटे 5 घंटे और 11 घंटे में ये काम कर रहे हैं ना, तो ये हो जाएगा 1712 बटे 16। 1712 बटे 16, जब इसको हम कट करेंगे तो ये आपका क्या निकल के आएगा, 107 किलोमीटर पर आवर। बट हमको किसमें चेंज करना है? मीटर पर सेकंड में चेंज करना है। किसमें चेंज करना है? मीटर पर सेकंड में चेंज करना है। तो हम पांच बटे अठारह से इंटू कर देंगे, 107 गुणे पांच बटे अठारह। ठीक है, 107 को इंटू करेंगे पांच बटे अठारह के साथ तो क्या निकल के आएगा, उनतीस सही तेरह बटे अठारह, उनतीस सही तेरह बटे अठारह मीटर पर सेकेंड। बहुत सिंपल तरीके से हमने सॉल्व किया है ना।
ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है। मेनली हमने एवरेज स्पीड निकाली। एवरेज स्पीड में क्या हुआ कि total distance upon total time और किलोमीटर पर आवर है तो हमने मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर दिया, तो हमारा आंसर निकल गया। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। अब ये क्वेश्चन कैसे करेंगे? देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक कंपनी में आर एस टी द्वारा अकेले एक कार्य को चार, छह, अठारह दिन में पूरा किया जाता है। यदि वो एक साथ कार्य करे तो कार्य कितने डेज में पूरा होगा, कार्य कितने दिनों में पूरा होगा, हमको ये बताना। जब बात करें आर, एस और टी की, तो आर हमारा चार डेज में कार्य पूरा करता है, एस हमारा छह डेज में और टी हमारा अठारह डेज में कार्य पूरा करता है। तो हम लोग टोटल का जब एलसीएम लेंगे तो क्या निकल के आएगा, छत्तीस निकल के आएगा। ठीक है, ठीक है, बात क्लियर हो, हो गई होगी। तो एफिशिएंसी क्या निकल के आई, चार नहीं है छत्तीस, छह छंगा छत्तीस, अठारह, अठारह दूनी छत्तीस। ठीक है, तो नौ, छह और दो एफिशिएंसी इनकी निकल के आई। अब जब ये एक साथ कार्य को पूरा करेंगे तो एफिशिएंसी भी आपस में प्लस हो जाएगी, एफिशिएंसी भी आपस में प्लस हो जाएगी। तो टा-, कितने टाइम में ये पूरा कर रहे हैं, कितने डेज में पूरा करेंगे, ये, ये टोटल का वर्क हो गया छत्तीस और एफिशिएंसी प्लस हो जाएगी नौ छः, नौ छः पंद्रह, सोलह और सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस और बचा क्या पैंतीस छत्तीस, दो बचा, तो दो दशमलव एक दो, दो दशमलव एक दो डेज में कार्य पूरा कर डालेंगे ये लोग। ठीक है, दो दशमलव एक डेज में कार्य पूरा कर डालेंगे। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से इसको किया जाता है और बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, है ना। ये बहुत ही जनरल, जब शुरुआत किया जाता है टाइम एंड वर्क का तो इस टाइप के क्वेश्चन को पहले किया जाता है ना। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है और जर्नल या सिंपल क्वेश्चन ही एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं हम लोग।
अब ये क्वेश्चन वास्तव में बहुत सिंपल है, हालांकि ये क्वेश्चन 13 जुलाई 2023 में आया हुआ है cgl के टीयर फर्स्ट एग्जाम में। देखिए कॉस 120 की वैल्यू पूछ रहा है भाई, कॉस 120 की वैल्यू पूछ रहा है, तो आप कॉस को क्या लिख सकते हैं, कॉस 90 प्लस 30 लिख सकते हैं, बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। और कॉस 90 प्लस 30 किस क्वाड्रेंट में है, सेकेंड, सेकेंड क्वाड्रेंट में है, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में है तो आप क्या करेंगे, सेकेंड क्वाड्रेंट में दूस-, दूसरे चतुर्थांश में जब होगा तो कॉस माइनस में निकलेगा, कॉस जो है माइनस में निकलेगा और 90 जो है, 90 में जो वैल्यू है वो चेंज हो जाती है, कॉस साइन में चेंज हो जाता है, तो माइनस साइन 30 हो जाएगा, माइनस साइन 30 हो जाएगा और माइनस, अ, साइन 30 की वैल्यू वन अपॉइंट टू है, minus one upon two minus zero point five, बस यही हमारा आंसर निकल गया है। ठीक है, कितना सिंपल था। ऑप्शन नंबर ए भाई करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है। बस 90 प्लस 30 अगर लिखते बन गया, और ये आपको पता है कि किस चतुर्थांश में, किस क्वाड्रेंट में वैल्यू प्लस में होती है और माइनस में होती है, तो आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पे दो वृत्त दिए हुए हैं और हमको ए और बी की, ए बी की वैल्यू बतानी है। एक छोटा सा वृत्त दिया हुआ है, एक थोड़ा सा बड़ा सा वृत्त दिया हुआ है, यहाँ पे केंद्र है और यहाँ पे केंद्र है। ये ए है हमारा, ये बी है हमारा, इसको हमने मिला दिया। ठीक है, यहाँ पे देखिए एक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा है जो इसको भी स्पर्श कर रही है और इसको भी स्पर्श कर रही है, और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस दी है 3, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस दी है 8, सॉरी यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस 8 दी हुई है, और ये सी है और ये डी बिंदु है, है ना। यहाँ से यहाँ तक की दी है 12 सेंटीमीटर। ठीक है, इसी तरीके का डायग्राम दिया हुआ है, अच्छे से देख सकते हैं आप लोग। जब ऐसे दिया हो डायग्राम जिसमें उभयनिष्ठ, एक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा हो जो दो वृत्त को एक ही ज-, दो वृत्त को एक ही रेखा स्पर्श करे, तो हम लोग एक फार्मूला याद करेंगे कि जो स्पर्श रेखा है सी डी, स्पर्श रेखा इज इक्वल टू केंद्र को मिलाने वाली रेखा अंडर रूट। देखिए इस तरीके से सी डी जो स्पर्श रेखा है वो अंडर रूट जो केंद्र को मिलाती है रेखा वो ए बी जिसको बोलते हैं, तो ए बी का square minus radius R one minus R two, R one minus R two का स्क्वायर, ठीक है। ये फार्मूला बहुत उपयोगी है। सी डी को आप मान लेंगे स्पर्श रेखा की लंबाई, ए बी को केंद्र को मिलाने वाली रेखा, और आर वन और are to तो जानते हैं त्रिज्या है, एकदम पाइथागोरस थ्योरम के जैसा है। सी डी की लंबाई 12 सेंटीमीटर है, ठीक है। ए बी की लंबाई नहीं दी हुई है, ये भी ठीक है। ए बी का square minus R one, R one eight centimetre minus R two three centimetre, ठीक है। ये हो गया। ये रूट हटेगा, इधर स्क्वायर हो जाएगा, तो बारह बारह में एक सौ चौवालीस ये हो जाएगा। ए बी का स्क्वायर, ये 8 में 3 जाएंगे तो 5, पचम पच्चीस जिसको बोलते हैं, 25 हो जाएगा, ठीक है। इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी, है ना। तो 25 इधर जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो 144 प्लस 25 ए बी का स्क्वायर, तो ये एक सौ उनहत्तर हो जाएगा ए बी का स्क्वायर। आप सभी जानते होंगे 13 का स्क्वायर है ये, और रूट लगेगा तो ये डायरेक्टली ए बी हम लोग लिखते हैं तेरह, तेरह सेंटीमीटर हमारा आंसर निकल के आया। ए बी की वैल्यू 13 सेंटीमीटर, मतलब इसकी वैल्यू ए से बी तक की जो डिस्टेंस है, केंद्र के बीच की जो लंबाई है, वो हमारी 13 सेंटीमीटर है, ठीक है। बहुत ही आसानी से हम लोगों ने निकाला है ना। आंसर नंबर सी हमारा करेक्ट है। अगले सवाल की ओर हम लोग चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में फार्मूला दिया है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें आपको फार्मूला नहीं दिया रहेगा और डायरेक्टली वैल्यू निकालने के लिए बोलेगा, तो आप इस फार्मूले को याद कर लीजिए। क्या दिया है, ten A plus A minus B is equal to दिया है ten A minus ten B upon one plus ten A ten B. और टेन पंद्रह की वैल्यू पूछ रहा है, टेन पंद्रह की वैल्यू क्या है, बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। टेन फोर्टी, टेन पंद्रह के क्या लिखेंगे, ten forty five minus thirty, यही चीज तो लिखेंगे हम लोग। टेन पंद्रह की value ten forty five minus thirty होती है, ठीक है। अब इसी फार्मूले में हम लोग रख देंगे, तो ten forty five minus ten thirty upon one plus ten forty five और टेन थर्टी।
टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन अपान रूट थ्री होती है, वन। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन अपान रूट थ्री होती है। ठीक, इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी। अब देखिए एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे रूट थ्री माइनस वन होगा, अपान में रूट थ्री होगा, तो रूट थ्री से रूट थ्री हम डायरेक्टली काट देते हैं और यहाँ पे वन प्लस रूट थ्री होगा ही, सॉरी यहाँ पे रूट थ्री प्लस वन या रूट थ्री प्लस वन लिख सकते हैं, कोई भी कुछ भी लिख सकते हैं, रूट थ्री प्लस वन हमने लिख दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम हर का परिमेयीकरण कर रहे हैं, ठीक है, रेशनलाइजेशन जिसको बोलते हैं। तो रेशनलाइजेशन करेंगे तो ये जो ये वाला टर्म है माइनस का, ये प्लस हो जाएगा और यहाँ पे रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर अपान ये हो जाएगा रूट थ्री माइनस वन। तो यहाँ पे डायरेक्टली लिखते हैं माइनस में हो जाएगा टू, और इसको जब पूरा कवर करेंगे तो रूट थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री प्लस वन और minus two root three, two root three upon two, ठीक है। थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, minus two root three upon two, ठीक है। टू को कॉमन ले लीजिए, टू को कॉमन लेंगे तो ये आपका two minus root three upon two, लो आ गया आंसर, आंसर लाना था ना, लो आ गया answer two minus root three, option number C correct है, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, थोड़ा सा लास्ट तक आते आते पेशेंस रखना है, लास्ट में तो आपका आंसर निकल के आएगा root three minus one upon root three plus one, लेकिन इसके बाद रेशनलाइजेशन करना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है, आपका आंसर जरूर निकल के आएगा, ठीक है। इसमें बस क्या है, फार्मूला का यूज है और वैल्यू रख दिए है टेन फोर्टी फाइव, टेन थर्टी, तो डायरेक्टली आंसर निकल के आ गया। मिलते हैं कल बहुत सारे ऐसे ही क्वेश्चन लेके, तब तक के लिए थैंक यू।